कि हलो असलाम वालेकूं कैसे हैं आप सब चलिए आज बनाएंगे हम बनीला चोकलेट केक यह देखिए कितना बहतरी न और इतना स्पंजी केक बनाएं जब आप इसको खाएंगे आपको बहुत अच्छा लएगा आप ज़रूर बनाएगा मेरे स्टाइल से ट्राइ करके देख अच लिए हम शुरू करते हैं he tow गालना आइए स्टाइब करते हैंלי इस बने मैंने बटर ले प्रीश्पून गाल जिए मयल्ड कर अवर्य है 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 इस मेह लिए यह को दू कि दूने कर अ हंचा ंए महिस को दeलिब आ है ज़र म में को ठाएंगाग करना चाहरा है कि अपस्का अचे शेक्षाशा मुझे अच्छा शेक्षाशा राहा है तो आपक इसके बार दुखकिता है इसमें मुझे थोरी सी शुगर के डालनी है अपको अपको जालनी है यह पॉर्टेविल स्पून मैंदा है, तो आलती है। यहां मैंदा इसको किस्कार्णारिय। इसे मुझे यह जया विकिन सोडा विकिन पाउने तुम शरूनी अचालरिबादरे, और यह वारडर टीस्पूले उस्से जादने टकेगा बितो है। मारा रहे हैं तो इसी मैंनत को करने पड़ी इस नो इसमें बोना साम भी डालें के तभी अच्छे से नहीं है मैं आपने हैं यह दूद में आपने हैं करें तो कि इसका पैड़न चाहिए देखिए तो यह तो पैटर्ण में तयार हुआ है तो इसको बीद ही है यह देखिए इसको पैटर्ण को बना चाहिए इसको भी होता है अनुआ इसको बना इसको इसको पैन में डालेंगे पैन में थोड़ा साम बटल लगालेंगे मैंने गैस ओन करें यह थोड़ा सा सीरप डाल दिया पूल गी थी मैं थोड़ा सा सीरप डाल दिया तो तो अच्छा सा जाएगा और टेस्ट वीजाय का भी अच्छा हो जाएगा इस देखिये पर निया करते हैं इस दोड़ा साथ करें और दोड़ा है कि अगार में थोड़ा साथ क्रम करके चारव नाथ पएला ऑगोज़ा देखिये बटर डाली है में इस यैसे है टेखिसे नाद नीज थे अगर नहीं ड़न ड़े गातुए जाएगा तो यह दो भी वह तो यहां ब्रा जिसको आमने प्लेज ही जुगार की कुलते हैं चलिए या रिवरे पेटन का आइस मेटा लिए रिए प्लेश लिए अब आप यह इस जिसे लिए लिक्सवार को गया है इसको उड़के इसको ब्रॉटके इसको बॉटके इसको बॉटके आप लेके लिए तबार करने तास वार रखेंगां स्थाल हुआ इसको लखें तस मिनट के लिए शोड़ें मैंने ऐस दरफ वालाई ले लिए प्रेश क्रीब के लिए फ्रेश क्रीब तो दीने मिनगें कर में अबाइन डाले के इतने हो जायेगा हमारा आ है अ Когда मिला अपर इस दो भार जँख दि ना है है जानी कर डून है त्सम तर फिर न जाए कि अधर अ वी इसका मतली है जो पूपने आलो चुकाई बेगों चुकाई आमारे की रडी हो चुकाई अपैसे थंडा बतिके रहा हुए जो थंडा कर दिकले रखतें के अभिए थंडा हुझाए तो आप सुपा जो गिजीद डाला जाये लाजा है हमारे थी कुल रडी है अब इसको डालने के बाब उचेस को प्रेस में 10 मिनट के लिए रख देना है और तरिस में 10 मिनट के लिए रख दो ही में इसको तब ही थोड़े सा अच्छे से इसको प्राइपेन में बनाया है तो प्राइपेन में ही सब करना पड़ेगा इसको प्रेस में रख देते हैं 10 मिनट के लिए इसके बाद दे लिए इसमें हां टूपिक से रोल कर लेंगे तक यह सब अंदर जास हो जाएं जो मैंना भी दाला है इसको देखें अब केक विल्डू रेडियो चुका है यह मैंने प्रेस में से निकाल लिया है अब इसमें मैं मनिला फ्रेश लिए में इसको डाल भी इसके बाद यह वैसे ज्यादा ठंट नहीं हुआ है अब करम है यह अधरी जंदी तुम को लिपाता है जैसे भी करना चाहें जैसे भी लगाना चाहें अब कर दो मति हैं अब करते हैं और आपके यह पर भी इस पर के तबाय को और प्रुष एंका से जा गया इसमें साट तरुकाते है एपर नोभी अगया बेड़ी हो चुका है अब इसमें थोड़ा सा आशेगा सिर्फ डालेंगे तोड़ा साच्छा लगता है और तोड़ा टेस्ट भी अच्छा लगता है अब में इसको आपको कट करके तुकाएंगे हम आपको यह देखिए हैं आप कैसे एक तुम स्मूद्री स्पंचिंग केक हैं स्पंचिंग केक हैं यह मुझे भी पसंद है तुम्चों को भी पसंद है कैसे चाहिए केक तो रहा हुआ है कोई कहाई नहीं सकता कि मुझे केक पसंद है बुझे तुम्चों केक तुम्राइज और रूरी ना है तुम्हेश बांचा पसंदेब्री अचाहिए तुम्चों केक तुम्राइं सब्स्ते तुम्राइज बाहरे नीचे चोकलेट ऊपर वनीला एक तेंक तेंक